हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel herbal Gyaan पर। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि आप अपने शरीर में जमा गंदगी को बाहर कैसे निकाल सकते हैं। दोस्तों, हमारे शरीर के अंदर बहुत ही ज़्यादा गंदगी जमा हो चुका है, जिसकी वजह से हमें बहुत सारी बीमारियां होती हैं और जिससे हम बहुत परेशान रहते हैं। अगर हम अपने शरीर को अंदर से साफ करेंगे तो हम बहुत सारी बीमारियों से बच सकते हैं। दोस्तों, शरीर को ऊपर से ही नहीं बल्कि अंदर से भी साफ करने की बहुत ज़्यादा आवश्यकता। अगर आप अपने शरीर को अंदर से साफ नहीं करेंगे तो आप हमेशा बीमार ही पड़ते रहेंगे। जैसे ही आप अपनी बॉडी को अंदर से साफ करेंगे तो आपका वजन अपने आप कम होने लगेगा, आपकी जो चर्बी है वो खत्म होने लगेगी, स्किन साफ हो जाएगी, स्किन के दाग धब्बे, पिंपल्स पूरी तरह से खत्म हो जाएंगे और आप हमेशा ऊर्जावान महसूस करेंगे। इसके अलावा आपकी बहुत सारी बीमारियां भी दूर हो जाएंगी, जैसे कि शुगर, pcod, थायराइड, मोटापा, asthma, पथरी, kidney stone, high blood pressure और कब्ज। दोस्तों, कब्ज ही सारी बीमारियों का जड़ होता है। अगर आप अपने शरीर को अंदर से साफ करेंगे तो ये सारी बीमारियां पूरी तरह से खत्म हो जाएंगी। दोस्तों, सबसे पहले तो आपका ये जानना जरूरी है कि जो भी आप खाना खाते हैं उसका शरीर में जाकर होता क्या है। सबसे पहले आपका खाना पेट में जाता है, फिर आपकी आंतों में, फिर आखिर में वो वेस्ट बनकर आपके पेट से बाहर निकल जाता है। तो दोस्तों, अब आप ये सोच रहे होंगे कि अगर ऐसा होता है तो हमारे पेट में गंदगी कैसे जमा हो गई। फ्रेंड्स, गंदगी जमा होती है जब यही खाना पचता नहीं है। तो अब आपका ये जानना जरूरी है कि आखिर आपके शरीर में गंदगी कैसे जमा होती है। जब आप बाजार की चीज़ें ज़्यादा खाते हैं या दिन भर कुछ न कुछ खाते रहते हैं तो ये चीज़ें पचने के बजाय सड़ने लगती हैं, क्योंकि जब भी आप कुछ खाते हैं तो आप उसे पचने का समय ही नहीं देते, फिर आप दोबारा से खाना चालू कर देते हैं। ऐसा करने से आपका खाना पेट में सड़ता है और हजारों बीमारियों को जन्म देता है। फ्रेंड्स, जितने भी फास्ट फूड होते हैं वो आपके पेट में सड़ते रहते हैं, इन्हें आसानी से आप पचा नहीं सकते। दोस्तों, जब आप फल खाते हैं तो उसे पचने में तीन घंटे का समय लगता है, सब्जियों को छः घंटे का समय लगता है और अनाज को अठारह घंटे का। तो आप अब खुद ही समझ जाइए कि आपके पेट में कितनी गंदगी जमा होगी। हो सकता है जो पिज्ज़ा आपने साल भर पहले खाया था आज भी आपके पेट में सड़ रहा हो। दोस्तों, सड़ा हुआ भोजन आपके शरीर में बीमारियां पैदा करता है। इसलिए अगर आप अपने शरीर को साफ करना चाहते हैं, हजारों बीमारियों से बचना चाहते हैं, हमेशा healthy और फिट रहना चाहते हैं, तो आप अपने पेट को सबसे पहले साफ कीजिए। इसके बाद अपने पेट में ज़्यादा से ज़्यादा healthy चीज़ों को डालिए ताकि आप बीमारियों से बचे रहें। आपके जो इतनी मेहनत से कमाए हुए पैसे हैं वो डॉक्टर के पास ना जाएं। तो दोस्तों, अब बात करते हैं कि आप अपने शरीर में जमा गंदगी को कैसे निकालें। इसका सबसे आसान रास्ता है सोलह घंटे का उपवास। आप रोजाना सोलह घंटे का उपवास करें उपवास से बड़ी बड़ी बीमारियों को ठीक किया जा रहा है। दोस्तों, हमारे देश में हर धर्म उपवास करने को कहता है, क्योंकि उपवास करने से ही आपकी शरीर की जमा गंदगी बाहर निकल सकती है। दोस्तों, 16 घंटे का उपवास बहुत ही आसान है। इसके लिए आपको शाम को 6 बजे से पहले कुछ खा लेना होगा। इसके बाद सीधा आप सुबह 10 बजे कुछ खाएंगे। इसके बीच में आप नारियल पानी पी सकते हैं या किसी सब्जी का जूस ले सकते हैं। इस तरह से अगर आप 16 घंटे का उपवास करते हैं तो आप अपने शरीर को हीलिंग करने का समय देते हैं और जब आपकी बॉडी हील करती है तो आपकी हजारों बीमारियां दूर होती हैं। आपके पेट में जो सड़ा हुआ खाना है वो बाहर आता है और आपका खून साफ होता है, जिससे आपके स्किन से रिलेटेड प्रॉब्लम भी सॉल्व होती है और आप बहुत सारी बीमारियों से भी बचे रहते हैं। तो दोस्तों, अगर आप अपने शरीर में जमा गंदगी को बाहर निकालना चाहते हैं तो आपको इतने सारे उपाय को जरूर करना चाहिए। तो दोस्तों, अगर आपको हमारी यह वीडियो पसंद आई है तो आप हमारे यूट्यूब चैनल herbal Gyaan को सब्सक्राइब कर लीजिए। धन्यवाद।